So hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो आज हम कंटिन्यू करेंगे अपनी करिकुलम pedagogy and evaluation का टॉपिक थ्री। मैं इसके पार्ट वन पे ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ और इसका पार्ट टू मैं बनाने जा रही हूँ, जो कि है supplementary material. तो बिना टाइम वेस्ट करिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि हम सप्लीमेंट्री इंस्ट्रक्शनल materials होते क्या हैं। ये वो materials होते हैं जो टीचर्स और टेक्स्ट बुक दोनों से मिलके बनते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट सप्लीमेंट्री इंस्ट्रक्शनल materials होते हैं, जैसे रेफरेंस बुक हो गई, journals Books हो गई, workbook हो गई, learning kit हो गई और प्रोग्राम मटेरियल। तो इस वीडियो में आज हम इन सब के बारे में थॉरली स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि रेफरेंस बुक क्या होती है। जैसे टेक्स्ट बुक होती हैं, रेफरेंस बुक जो होती हैं वो डीप डिस्क्रिप्शन देती हैं या डीप एक्सप्लेनेशन देती हैं उन बुक्स का। ये बुक्स जो डिज़ाइन होती हैं ये किसी सिलेबस से डिज़ाइन नहीं होती है, किसी पर्टिकुलर सिलेबस को कवर नहीं करती। जो ऑथर होते हैं इस बुक्स के, ये कुछ डिटेल्स, ओरिजिनल थिंकिंग, अपनी खुद ओरिजिनल थिंकिंग बताते हैं, अपने एक्सपीरियंसेस बताते हैं और एक्सटेंसिव स्टडी करके ये बुक्स लिखी जाती हैं। जो रेफरेंस बुक होती है वो डिक्शनरी भी हो सकती है, डायरेक्टरी भी हो सकती है, इंसाइक्लोपीडिया भी हो सकती है, थीसिस भी हो सकती है। और ये जो बुक होती हैं ज़्यादातर ये किसी इंफॉर्मेशन को रेफ़र करने के लिए, मतलब हमें किसी चीज़ के बारे में पढ़ना है, ये कोई टॉपिक हमें डिटेल में पढ़ना है, तो इसलिए यूज़ होती हैं। तो ये तो हमने पढ़ा कि रेफरेंस बुक होती क्या है। अब इनकी नीड और इम्पोर्टेंस क्या होती है रेफरेंस बुक की। फॉर ऑथेंटिकेटिंग डिटेल, यानी जैसे टेक्स्ट बुक होता है, इस ऐसे ही जो रेफरेंस बुक होती है ये बच्चों को डिटेल देती है फैक्ट्स की, टर्म्स की, प्रिंसिपल्स की। अब ये देती हैं साथ में ओरिजिनल डिटेल, ये सच में ओरिजिनल डिटेल भी देती हैं कि रीडर्स ने क्या एक्सपीरियंस करा या फिर उसने क्या पढ़ा या फिर क्या ओरिजिनल डिटेल है, इसको हम पढ़ते हैं रेफरेंस बुक के बारे में। थर्ड है ये इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन देती है, यानी किसी को भी डीप स्टडी करने के लिए हम रेफरेंस बुक का यूज़ कर सकते हैं। फॉर इफेक्टिव प्रिपरेशन, मतलब बहुत अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए, डीप रूटेड स्टडी करने के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। Next is for teachers update, teachers अपने आप को अपडेट करने के लिए ज़्यादातर रेफरेंस बुक का यूज़ करती है। And the last is for improving the existence practices, मतलब हम कोई प्रैक्टिस करने के लिए ज़्यादातर रेफरेंस बुक का यूज़ करते हैं। तो ये तो हमने पढ़ा कि रेफरेंस बुक क्या होती है और उनकी नीड और इंपॉर्टेंस क्या होती है। अब हम नेक्स्ट पढ़ने जा रहे हैं कि journals क्या होते हैं। तो journals जो होते हैं ये पब्लिश होते हैं पीरियोडिकल, यानी कुछ पीरियड ऑफ टाइम में। जैसे कि ये पब्लिश होते हैं एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम, जैसे कोई मंथली में हुआ, कोई क्वार्टरली में हुआ, कोई एनुअली होता है पब्लिश। ये कुछ स्पेशलाइज्ड एरिया में के ऊपर वर्क करते हैं। अब इसमें जो पर्सन्स होते हैं journals और मैगजीन्स में कंफ्यूज हो जाते हैं। मैगजीन में सिर्फ एक ओपिनियन होता है, जैसे किसी भी या तो न्यूज़ होगी या कोई ओपिनियन होगा या एंटरटेनमेंट हो गया, स्पोर्ट्स हो गया। लेकिन जर्नल पब्लिक के लिए journals होता है।
इसमें जैसे कि जर्नल चार्टेड अकाउंटेंट है, इसमें क्या होगा, अकाउंट्स के बच्चे स्टडी करेंगे, जो अकाउंट्स के क्या क्या कोर्सेज हैं उसके बारे में होगा, मतलब इसमें सब कुछ होगा। अब टाइप्स कितने होते हैं journals के? दो टाइप्स होते हैं journals के, एकेडमिक और स्कॉलरली journals, और एक होता है ट्रेड जर्नल। एकेडमिक या फिर स्कॉलरली journals में क्या होता है, ये पीरियोडिकल्स होते हैं, इनमें आर्टिकल किस चीज़ से रिलेटेड पब्लिश होते हैं, एकेडमिक से रिलेटेड आर्टिकल्स इसमें पब्लिश होते हैं, जैसे कि इंडियन एजुकेशनल रिव्यू या फिर इंडियन एजुकेशनल एब्स्ट्रैक्ट, ये कुछ journals हैं। अब ट्रेड journals क्या होते हैं, ये स्पेसिफिक ट्रेड यानी कोई भी एक बिजनेस को, कोई भी प्रोफेशन के लिए ये बनाए जाते हैं, जैसे कि आर्किटेक्चर के लिए, फाउंड्री प्रोडक्ट्स के लिए, तो ये डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स बनाए जाते हैं। अब ये तो हमने पढ़ा कि टाइप्स क्या होते हैं जर्नल के और किन के लिए बनाए जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे इसकी इम्पोर्टेंस क्या होती है। तो ये हमें रिसर्च करने में हेल्प करती है, ये आगे की रिसर्च करने के लिए एनकरेज करती है। A forum for critical evaluation, ये क्रिटिकल evaluation में भी हेल्प करती है। ये ट्रस्टेड होती हैं, ये एडवर्टाइजमेंट में भी हेल्पफुल होती हैं, ये इंडस्ट्री बेस्ड जॉब्स के लिए हेल्पफुल होती हैं, ये नेटवर्किंग के लिए हेल्पफुल होती हैं, ये राइटिंग्स के लिए लोगों को इंस्पायर करते हैं कि लोग लिख के भी अपने journals में पब्लिश करवा सकते हैं अपने आर्टिकल्स। इंडिकेटर ऑफ प्रोग्रेस, ये दिखाती हैं कि कितनी प्रोग्रेस हुई है इंडिया, चाइना, यूएसए की, कितनी कितनी उनमें प्रोग्रेस हुई है, क्या इंप्रूवमेंट्स आई है। तो ये सब इनकी इंपॉर्टेंस होती है, ये सब हमें पता चलना है, पता चलता है जर्नल से। अब workbook, workbook क्या होती है? Workbook जो होती है वो डिज़ाइन किसके लिए करी जाती है? लर्निंग कम evaluation के लिए, लर्निंग के लिए भी और evaluation के लिए भी। बच्चे से लर्न भी करते हैं और evaluation भी हो जाती है हमारी workbook से। अब workbook का हमने मीनिंग तो जान लिया, अब हम जानेंगे एडवांटेजेस क्या होती हैं workbook की। Workbook की बहुत सारी एडवांटेजेस होती है, जैसे कि ये लर्निंग का एक सोर्स है, ये टेस्टिंग का भी एक सोर्स है। इसमें हम अपनी सेल्फ लर्निंग पे बहुत ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। ये टेक्स्ट बुक की तरह एक सप्लीमेंट्री Books है, इसमें बहुत सारे एक्सपीरियंसेस मिलते हैं हमें, वाइड एंड वेरीड एक्सपीरियंसेस मिलते हैं। ये स्टूडेंट्स की नॉलेज डिफरेंट डिफरेंट लेवल पर टेस्ट करने में हेल्प होता है, कि स्टूडेंट का कॉन्फिडेंस बिल्ड डेवलप करता है। ये इंटरेस्टिंग होता है, ये लर्निंग बाय डूइंग यानी मतलब करके सीखो पे बहुत ज़्यादा फोकस करता है। ये टाइम और स्पेस बहुत ज़्यादा बचाता है। और लास्ट इसका यूज़ है एनकरेजमेंट टू रिसर्च। इसमें रिसर्च पे ये बहुत ज़्यादा फोकस करता है कौन, हमारी workbook. अब ये तो हमने पढ़ा workbook और उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में। अब हम पढ़ेंगे कि learning kit क्या होती हैं। एक learning kit जो होती है वो एक सेल्फ कंटेन्ड, मतलब उसमें खुद क्या होते हैं, इंस्ट्रक्शन होते हैं, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इंस्ट्रक्शनल एड्स होते हैं, सीरीज ऑफ गाइडेंस होती है। तो ये होता है hands on mind on learning approach. तो मतलब इसमें क्या होता है, हम बच्चे इसको यूज़ करके, इन किट्स को यूज़ करके नई नई चीज़ें सीखते हैं। तो learning kit का हमने मीनिंग पढ़ा, लेकिन अब हम उसके एडवांटेजेस देखते हैं। Learning kit यूज़ करके जो स्टूडेंट्स हैं उनको वो अपनी लर्निंग टेक्स्ट बुक से आगे तक बढ़ा सकते हैं, वो टेक्स्ट बुक तक लिमिट नहीं रहते।
N C F two thousand five strongly recommend करता है ये किट्स और इससे क्या कुछ बेनिफिट्स भी होते हैं, जैसे कि सेल्फ कंटेंट के लिए खुद सेल्फ कंटेंट होती है, इसमें सारा कुछ दिया होता है बच्चों को। इफेक्टिव लर्निंग एंड रिटेंशन, इससे बच्चे बहुत अच्छे से लर्न कर पाते हैं और रिटेंशन मतलब उनकी मेमोरी में वो बहुत टाइम तक स्टोर रहता है। थर्ड इज़ इकोनॉमीज़, ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होती, ये बहुत चीप भी होती हैं। Extension of text book learning, यानी टेक्स्ट बुक जो लर्निंग है उससे बाहर निकल के बच्चा नई चीज़ें सीखता है। और लास्ट इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो है पोर्टेबिलिटी। इसमें क्या होता है, पोर्टेबल होती हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह हम इनको इजीली कैरी कर सकते हैं। अब ये तो हमने पढ़ा कि learning kits क्या होती हैं। अब नेक्स्ट हमारा supplementary material होता है जो कि है planned learning, sorry programmed learning या programmed इंस्ट्रक्शन। अब ये कि ऐसा टीचिंग मेथड होता है, इसमें लर्निंग जो है उसमें उसको एनालाइज किया जाता है और डिवाइड किया जाता है टीचिंग पॉइंट से। अब इसके कुछ मेन एलिमेंट्स होते हैं, जैसे कि ये इन्फॉर्मेशन छोटे छोटे फ्रेम से हमें इन्फॉर्मेशन देता है। इसमें कंटेंट जो होता है उसे एनालाइज करके उसे टीचिंग पॉइंट्स में डिवाइड किया जाता है। इन्फॉर्मेशन हर एक टीचिंग पॉइंट की स्मॉल फ्रेम्स में डिवाइड की जाती है। लर्नर को जो होता है वो एक फ्रेम रीड करता है, फिर वो नेक्स्ट पे जाता है। लर्नर अपना खुद एक फ्रेम प्रोड्यूस करता है और लास्ट में उसे फीडबैक भी इमीडिएटली मिल जाता है कि उसका वो आंसर ठीक है कि नहीं। ये तो हमने पढ़ा प्रोग्राम लर्निंग। अब प्रोग्राम material क्या होता है? प्रोग्राम material एक पैकेज होता है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के बारे में वो पढ़ सकता है। कुछ प्रोग्राम जो प्रिपेयर इसलिए किए जाते हैं ताकि वो लर्नर अपनी स्टडीज़ जो है वो अकेले पढ़ पाए, बच्चे को किसी और ट्यूटर की ज़रूरत ना पड़े। तो ये तो मीनिंग पढ़ा हमने प्रोग्राम material का। अब इसकी कुछ एडवांटेजेस होती हैं। पहली एडवांटेजेस होती हैं टेक्स्ट बुक का एक supplementary material होता है, जैसे टेक्स्ट बुक होती हैं उसका एक सप्लीमेंट्री हेल्पफुल material होता है। नेक्स्ट is validated material, ये इसकी वैलिडिटी भी बहुत होती है, गारंटीड होता है और ऑटोमेटिक होता है। सेल्फ पेसिंग, लर्नर इससे खुद अपनी ओन स्पीड पे इसे यूज़ कर सकते हैं उनको अपने नीड के अकॉर्डिंग। ये साथ ही साथ हमें फीडबैक देता है, जो कि इसकी एक इंपॉर्टेंस है कि ये इमीडिएट फीडबैक देता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस है इसमें एक्टिव इन्वॉल्वमेंट होती है स्टूडेंट्स की। और लास्ट इसकी इंपॉर्टेंस है इंडिविजुअलाइज्ड लर्निंग, मतलब इंडिविजुअल एक स्टूडेंट अपने आप ऐसे लर्निंग कर सकता है। ये तो हमने पढ़ा प्रोग्राम material और उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में। सो, आज की वीडियो में हमने पढ़ा सप्लीमेंट्री इंस्ट्रक्शनल material के बारे में, जिसमें कि हमने पढ़ा reference book, journals, workbook, learning kit, program learning instruction और प्रोग्राम material, इनके मीनिंग पढ़े और इंपॉर्टेंस पढ़ी। होप है आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी। अगर आपके कोई भी डाउट्स है तो आपके कोई भी डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And if you like watching the Education Hub videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.